Hello guys, welcome back, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले मार्केट uh, आगे हमें क्या लगता है, निफ्टी बैंक निफ्टी में हमारा ट्रेड कैसा रहना चाहिए। इसके साथ साथ देयर आर मेनी क्वेश्चंस के ऑप्शन बाइंग हेजिंग कर सकते हैं या नहीं, तो इन दो चीज़ों पे हम डिस्कस करने वाले हैं आज। गाइस, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लो यार, ताकि आपको मेरा वीडियो पहले मिल सके। ओके, स्टार्ट करते हैं। Nifty fifteen zero seven zero on a closing basis, अगर इसके नीचे निफ्टी क्लोज हो जाती है तब एक बार आप सोच सकते हैं यहाँ से कि तीन सौ, चार सौ पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट का फॉल नीचे देखने को मिल सकता है। Otherwise overall Nifty is completely bullish. Short term target in a Nifty is 15,600। मुझे लगता है निफ्टी 15,600 हिट करना चाहिए अगर ये लेवल 15,070 वाला लेवल ब्रेक करके क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक नहीं करता, ठीक है। और जहाँ तक बैंक निफ्टी की बात है तो बैंक निफ्टी में I am huge bullish, bank Nifty बहुत स्ट्रांग लगता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो मैं मार्केट में बहुत बुलिश हूँ, है ना, और ये बुल रन ही है, ठीक है। अब इसमें एक बात ये है, जैसे अभी हम कंटिन्यूस बाइंग में काम कर रहे थे, मैं अभी कंटिन्यूस बाइंग में ही काम कर रहा हूँ, मेरी पोजीशन शॉर्ट में नहीं है एक बहुत टाइम से, मैं बाइंग में ही काम कर रहा हूँ। लेकिन अब क्या है कि बाइंग में भी जब मार्केट में sell off, huge sell off देखने को मिलता है, एक बहुत फास्ट करेक्शन देखने को मिलता है, जैसे आपको दो दिन में देखने को मिला, उसमें क्या होता है आपकी मेंटलिटी ख़राब हो जाती है, ठीक है। आपकी बाइंग पोजीशन भी रहती है तो आप उस पोजीशन से एग्जिट होके फिर सेलिंग में बैठ जाते हो, फिर यहाँ से एक ह्यूज बाइंग आती है तो आप सेलिंग वाली पोजीशन में स्टक हो जाते हो, फिर बाइंग में बैठते हो। तो ऐसे होता है कि आपको दोनों तरफ थप्पड़ पड़ जाते हैं ना, बाइंग में बैठे तो उधर स्टॉप लॉस हो गया, सेलिंग में बैठे तो इधर स्टॉप लॉस हो गया। तो इतनी ह्यूज वॉलेटिलिटी में आपको कैसे काम करना चाहिए। और दूसरी चीज़, एक चीज़ और मैं आपको मेंशन कर दूं कि Nifty 15,000, bank Nifty 36,000 around, जैसे जैसे निफ्टी बैंक निफ्टी का लेवल बढ़ता जाएगा वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ती जाएगी। 100 पॉइंट निफ्टी के लिए कोई मायने नहीं रखता इन दिस ह्यूज वॉलेटिलिटी। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, जहाँ पे मार्केट में इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी हो जाए हाई, तो हमें कैसे काम करना है। क्या हमें स्टॉक स्पेसिफिक होना चाहिए, इंडेक्स स्पेसिफिक होना चाहिए या ऑप्शन स्पेसिफिक होना चाहिए। तो मेरा सुझाव ये है कि आपको जिस पे पकड़ ज़्यादा अच्छा है, अगर निफ्टी की आपकी निफ्टी का आपका व्यू अच्छा है, निफ्टी में आपकी पकड़ अच्छी है, निफ्टी में आप चार्ट बराबर देख पाते हैं, आप डेटा मेंटेन करते हैं, तो आप निफ्टी में काम करें। बट मैं हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है, ट्रेडिंग है, वो डाइवर्सिफिकेशन होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। दो तीन आप कर सकते हैं ट्रेडिंग में, बहुत ज़्यादा आप मैनेज नहीं कर सकते, है ना, उसमें फिर पोजीशन ट्रैप हो जाती है। तो ओवरऑल मेरा ये सजेशन है आपको, जैसे मैं, मेरा व्यू क्या है कि बुलिश है, मैं बुलिश ही काम करता हूँ। अगर बाज़ार नीचे गया तो मैंने अपनी पोजीशन हेज करके रखी कि मेरे को मेरा मैक्सिमम रिस्क क्या हो सकता है, लेकिन मैंने अपना व्यू चेंज नहीं किया।
उससे क्या होता है कि देखिए आज आपका व्यू प्लस था, कल आपका व्यू माइनस हो जाए, है ना, रोज़ रोज़ आपका व्यू चेंज हो अगर बाज़ार में, तो मेरे ख्याल से आपको दोनों तरफ लॉस लगने वाला है। अगर आप स्टॉप लॉस से ट्रेडिंग नहीं कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से आपको रोज़ लॉस लगने वाला है, क्योंकि जिस दिन आप प्लस हैं उस दिन हो सकता है बाज़ार निगेटिव हो, जिस दिन आप निगेटिव हो उस दिन हो सकता है बाज़ार पॉजिटिव हो। जैसे आज देख लो आप, आज एक एग्जांपल लेते हैं, बाज़ार अच्छी ओपनिंग हुई, उसके बाद forty fifty point point Nifty plus भी हुई, बैंक निफ्टी भी प्लस हुआ, बट उसके बाद ह्यूज सेल ऑफ आया। आपने देखा निफ्टी फिफ्टीन थाउजेंड का लेवल ब्रेक करके भी नीचे ट्रेड किया, बट सस्टेन नहीं किया, वहाँ से इमीडिएट रिकवरी आई। तो ऐसा तीन चार बार हुआ और लास्ट में एक ह्यूज रिकवरी और बाजार अच्छा प्लस में बंद हुआ फिफ्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। तो इतनी ज़्यादा ह्यूज वॉलेटिलिटी में I would suggest कि आप हेजिंग करके काम करें और अपना व्यू है वो क्लियर रखें, अपना व्यू आप चेंज ना करें, है ना। कि पहले सेलिंग में बैठे हो फिर बाइंग, तुरंत तुरंत अगर व्यू चेंज करते हैं तो आपको दोनों साइड लॉस लगने वाला है। या तो आप अपना व्यू डिसाइड करके पोजीशन हेज करके ट्रेडिंग करो, या आप ऑप्शन में ऐसी पोजीशन बनाओ जहाँ पे मार्केट में 400-500 पॉइंट की गिरावट में और 400-500 पॉइंट की बढ़त में आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला, जहाँ पे आपकी स्ट्रेटेजी ऐसी हो कि इतना बढ़त और इतने टूटत में आपकी इतनी कमाई हो सकती है, इतना लॉस लग सकता है, ऐसे काम किया जा सकता है। अदरवाइज इतनी ह्यूज वॉलेटिलिटी में आपको कैपिटल ख़त्म होने में टाइम नहीं लगेगा, करेक्ट है। तो I would suggest कि अभी बुल रन है तो आपको ही बाई करके काम करना चाहिए, साथ में हेजिंग नहीं भूलना चाहिए। हेजिंग is strictly, जैसे आप कहते हैं ना कि स्टॉप लॉस थंब रूल है, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना चाहिए। तो ह्यूज वॉलेटिलिटी में I would suggest कि आपको स्ट्रिक्टली हेजिंग में काम करना चाहिए। आप कोई भी पोजीशन बना रहे हो हेज करके पोजीशन बनाना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात यह है कि ऑप्शन बाइंग, ऑप्शन बाइंग को हेज करके काम कर सकते हैं या नहीं। देखिए जब ऑप्शन आप बाइंग कर रहे हैं, हेजिंग कब करते हैं आप? या तो आपकी पोजीशन फंस जाती है या फंसने का डर होता है, ठीक है, तब आप हेजिंग करते हो। लेकिन अगर ऑप्शन बाइंग कर रहे हो तो ऑप्शन बाइंग को ऑप्शन बाइंग से कैसे हेज करोगे? या तो आप कॉल बाई कर रहे हो तो साथ में पुट बाई करोगे, पुट बाई कर रहे हो तो साथ में कॉल बाई करोगे। तो ऑप्शन बाइंग को ऑप्शन बाइंग से हेज नहीं किया जा सकता शॉर्ट टर्म वॉलेटिलिटी पे। हाँ, ऑप्शन बाइंग है वो ट्रैप हो गई, या ऑप्शन बाइंग करके आप और सेलिंग साइड पोजीशन बनाना बनाना चाहते हो कि मैं बाइंग कर रहा हूँ, अगर आ, अगर मान के चलो आपने हंड्रेड रुपये के आसपास प्रीमियम दिया है और आप चाहते हो कि मेरा रिस्क इसमें मिनिमाइज हो जाए और भी सेलिंग पोजीशन में एग्जीक्यूट करके कोई स्ट्रैटेजी बनाना चाहता हूँ, तो ऐसे कर सकते हैं आप। लेकिन बाइंग पोजीशन को बाइंग पोजीशन से हेज नहीं कर सकते। Buying position in the sense के बाइंग ऑप्शन को बाइंग ऑप्शन से हेज करना मुश्किल है, है ना। तो आज के लिए मेरे दोस्तों इतना ही, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।